अस्सलाम वालेकुम, welcome to Shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। यूके की अहम तरीन दो अपडेट्स लेके आप लोगों के लिए हाजिर हुए हैं। तो हमेशा की तरह यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। तो चलिए बढ़ते हैं आज की अहम तरीन अपडेट्स की जानिब। आज की पहली और अहम खबर को शामिल करेंगे जो कि बरतानिया का पब्लिक सेक्टर की तनख्वाहें बहाल करने का बड़ा ऐलान जारी। वज़ीर ख़जाना ने मुल्क में कोरोना वबा के बाइस मुंजमद की गई पब्लिक सेक्टर की तनख्वाहें बहाल करने का ऐलान कर दिया। बरतानी अखबार के मुताबिक बरतानी हुकूमत अगले साल पब्लिक सेक्टर के 50 लाख से ज़्यादा वर्कर्स की तनख्वाहों में इजाफे के लिए तैयार है। वज़ीर ख़जाना सताईस अक्टूबर को बजट में दलील देंगे कि कोरोना वायरस लॉकडाउन के ख़ात्मे के बाद माशी नुमा दोबारा बेहतर हो गई है, जिससे डॉक्टर, सिपाहियों, पुलिस एहलकारों और असातिज़ा को फ़ायदा पहुंचेगा। इसके अलावा वज़ीर ख़जाना का कहना था कि कोरोना वायरस के माशियत पर पड़ने वाले असरात और गैर यकीनी सूरत हाल के बाइस हमें पब्लिक सेक्टर की तनख्वाह को रोकने समेत मुश्किल फ़ैसले करने पड़ रहे थे। इसके अलावा नेशनल लैंग्वेज में भी 8.91 पाउंड से 9.50 पाउंड फ़ी घंटा तक इजाफ़ा किया जाएगा, जो कि कुल वक्ती वर्कर के लिए सालाना 1000 पाउंड इजाफी है और इससे 25 लाख लोगों को फ़ायदा पहुंचने की उम्मीद है। वाज़ेह रहे कि बरतानिया ने गुज़श्ता साल नवंबर में कोरोना वबा के बाइस पब्लिक सेक्टर की तनख्वाहें मुंजमद कर दी थीं, ताहम हालात बेहतर होने पर तनख्वाहों को बहाल किया जा रहा है। इसी के साथ बढ़ते हैं आज की अगली और अहम तरीन अपडेट की जानिब, जो कि गैर कानूनी तारकीन की आमद रोकने के लिए जर्मनी की हुकूमत मुतहरिक हो गई है। बेलारूस के रस्ते मुल्क में गैर कानूनी तारकीन का रास्ता रोकने के लिए सख्त इकदाम के बाद अगले लाए अमल का अंदिया भी दे दिया गया है। ताहम इनका कहना है कि सरहद बंद नहीं की जाएगी। तफसीलात के मुताबिक बेलारूस की जानिब से गैर कानूनी तारकीन को अपने मुल्क में वीज़ा फ्री एंट्री के ज़रिए बुलवा कर इन्हें यूरोपीय यूनियन की सरहद की तरफ भेजने का अमल सबसे ज़्यादा जर्मनी को महंगा पड़ रहा है, जहां बेलारूस से पोलैंड के रस्ते आने वाले छः हज़ार से ज़ायद तारकीन अब तक पहुंच चुके हैं। तारकीन की बढ़ती तादाद पर तफ्तीश का शिकार जर्मनी हुकूमत ने अब पोलैंड की सरहद पर आठ सौ इजाफी पुलिस एहलकार तैनात कर दिए गए हैं। जर्मनी वज़ीर दाखिला का कहना है कि ज़रूरत पड़ने पर इन एहलकारों की तादाद में मज़ीद इजाफा कर दिया जाएगा। इसके अलावा जर्मनी पोलैंड की सरहद पर चेकिंग का निज़ाम भी दोबारा लागू कर सकता है। ताहम जर्मन अखबार से इंटरव्यू में इनका कहना था कि सरहद बंद नहीं की जाएगी। उन्होंने कहा, इस साल बेलारूस और पोलैंड से छः हज़ार से ज़ायद तारकीन जर्मनी में दाखिल हो चुके हैं। तो ये थी आज की दो अहम तरीन अपडेट्स जो आप लोगों के साथ शेयर की गई हैं। उम्मीद करती हूँ कि पसंद आई होंगी। इसी के साथ फिर मिलती हूँ लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। Thank you. खुदा हाफिज़।